नमस्कार दोस्तों मैं विनायक बहुत बहुत स्वागत करते हूं आपका आज की स्ने वीडियो में शाम की बड़ी खबरेत देने जा रहे हैं यहाँ पर इंडिगो और एयर एशिया ने स्टार्ट कर दिया है यातरियों को रिफंड देना आपको बता दें कि इसके पहले क्रेलीट सेल में बैल coup दिया जा रहा था पर अब यहाँ पर जो बैलेंस हो आपको आपके एकट में डिया जा रहा है बता दें दूस्री एयलाइन की वज़े से नौन ऑपरेशनल हुई अगली खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं बता दे आज जेट एर्वेस का जो लास्ट सम्मिशन था यू आई का वो था और यहां पर पोटेंशल वायर की तला से जेट एर्वेस को और पोटेंशल वायर की जो मिनिममम लिमिट है उसको कम कर दिया गया है जहाँ पर की पहले 1,000 करों रुपय था उससे घटा कर 500 करों कर दिया गया है अगली खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं बता दे दिल्ली से खबर निकल कर आ रहे है दिल्ली के वरकर खरीद रहे हैं बिहार के लिए एयर टिकट साला की काफी महेंगी है बतादे, इंटेनेशनल अपडेट से में सभ से पहली खबर निकल अरही है चेंहे एरपोर्त से, बतादे की चेंहे नही एरपोर्त का इंटेनेशनल, जो एरपोर्ट है वो उडानों के लिए तैयार है और सभी operations के लिए ये एरपोर्ट अब तयार हो चुका है अगली खबर है चाइना इंटरनेशनल फ्लाइट्स को लेकर बता दे कि चाइना इंटरनेशनल फ्लाइट से आई है बड़ी खबर काय कि कोवीड कंट्रोल में रहा तो इंटरनेशनल फ्लाइट के operation की संख्या बढ़ तो उससे से वो काफी ज्यादा complicated है अगली खबर हो सबसे अनत में खबर की बात करते है नियू कास्टल इंटरनेशनल एयरपोर्ट इंगलेंड से निकल कर आ रही है बता दे नियू कास्टल इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो उड़ाने है अपनी वो शुरू करेगा एक जून